ये आया बेटा neet 2016 में, देखो क्या बोल रहा है, टू आइडेंटिकल चार्ज्ड स्फीयर्स, अच्छा जी, suspended from a common point by two massless string जिसका कि लेंथ एल है। हो सके तो डायग्राम बना दो, क्वेश्चन आसान हो जाता है। ठीक है, तो डायग्राम तो सर सिंपल होगा, है ना, ये एल है और ये अपना दो pendulum हो गया, ठीक है ना बेटा। चलो बहुत बढ़िया, यहां से ऐसे लटका हुआ है ये, डन। और देखते हैं क्या बोल रहा है। बोलता है initially at a distance d, इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है बेटा वो डी है। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात यहां पे लिखी है, क्या? डी बहुत छोटा है एल से, डी बहुत छोटा है, मतलब ये सेपरेशन बहुत कम है, ये pendulum बहुत लंबा है। अगर मैं इसका एक रियलिस्टिक डायग्राम बनाऊं, ये तो मैंने ऐसी रफ बना दिया, रियलिस्टिक बनाऊं तो ऐसा बनेगा, देखो बहुत लंबा, बहुत लंबा और उनके बीच का डिस्टेंस बहुत कम, ऐसा कुछ। पता है ऐसा क्यों लिखा है? पता है ऐसा क्यों लिखा है? मैं बताता हूं। ये आप बहुत जगह physics में ऐसा पाओगे कि कोई एक डिस्टेंस को बहुत छोटा कर देंगे, कोई एक को बहुत बड़ा कर देंगे। इससे होता क्या है ना बेटा, ये एंगल बहुत छोटा बन जाएगा। इमेजिन करके देखो आप, इनके बीच का सेपरेशन बहुत कम है, बल्कि इस डायग्राम को और बेटर बना सकता हूं मैं, ऐसे भी बना सकता हूं, देखो ये यहां और ये यहां, देख रहे हो, तो ये बहुत कम सेपरेशन है दोनों के बीच में, देख रहे हो, सेपरेशन बहुत कम है लेकिन लंबाई बहुत ज्यादा है। इससे क्या हुआ, एंगल छोटा हो गया, कम एंगल रहेगा। सेपरेशन आप बढ़ा दोगे, ज्यादा सेपरेट कर दोगे दोनों को, तो देखो एंगल बड़ा बनेगा। तो ये ये बताना चाह रहा है कि भाई d बहुत छोटा है L से, इसका मतलब क्या है, थीटा स्मॉल है, है ना, थीटा स्मॉल है। इस क्वेश्चन को शुरू करने के पहले, सॉल्व करने के पहले मैं आपको एक चीज बता दूं जो आप बेसिक मैथ्स में पढ़ोगे। अच्छा, बेसिक मैथ्स अगर बेसिक से पढ़ना है तो वेदांतु NEET टॉपर्स चैनल पे बेटा 1 जून से we are starting a course on 11th, मैं पढ़ाऊंगा पूरा 11th और शुरू से शुरू करेंगे एकदम बेसिक मैथ्स से, है ना, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो if you want to study. अब देखो बेटा, थीटा बहुत स्मॉल है, ठीक है ना, तो पता है आपने एक चीज पढ़ी होगी, थीटा अगर स्मॉल है ना तो tan थीटा को अप्रोक्सीमेटली थीटा ले सकते हैं, थीटा ले सकते हैं, ठीक है, और आप कॉस थीटा को अप्रोक्सीमेटली 1 ले सकते हैं और साइन थीटा को अप्रोक्सीमेटली थीटा ले सकते हैं। अब ये कैसे आता है, तो इसका एक एक्सपेंशन होता है पूरा tan थीटा का, कॉस थीटा का, साइन थीटा का, उसमें आप हायर ऑर्डर्स को नेग्लेक्ट कर देते हो क्योंकि थीटा बहुत छोटा है, वहां से आता है। बट आपको physics के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको याद रखना है।
कि tan थीटा और साइन थीटा दोनों को आप थीटा ले सकते हो छोटे एंगल पे, ये हमेशा छोटे एंगल पे वैलिड है, और कॉस थीटा को आप 1 ले सकते हो। तो ये इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले ही मैंने आपको बता दिया, क्योंकि उसने ऐसा इशारा किया है क्वेश्चन में कि भाई डी बहुत छोटा है एल से, तो छोटा एंगल, छोटे एंगल पे ये तीन चीजें हम लोग कर सकते हैं। अब देखते हैं क्या करना पड़ेगा क्या नहीं करना पड़ेगा, वो तो आगे जाके पता चलेगा, है ना। आइए बेटा, अब बोलता है कि अब धीरे धीरे, जैसे ये ऐसा सिचुएशन था, अब धीरे धीरे चार्ज लीक होने लगा। ये जो, ये जो चार्ज है ना, मान लो Q था, यहाँ पे Q था, अब ये लीक हो रहा है बेटा, यानी कि चार्ज थोड़ा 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 बाहर जा रहा है, कहीं तो जा रहा है, कहां जा रहा है मुझे नहीं पता, बट कहीं तो जा रहा है, लीक हो रहा है। सोचो जब चार्ज लीक होगा तो इस चार्ज की वैल्यू घट जाएगी, मान लो स्मॉल q हो गई, तो बेटा अगर चार्ज घटेगा तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो लग रहा था वो भी घट जाएगा, क्योंकि वो तो चार्ज के प्रोडक्ट के प्रोपोर्शनल है। कम चार्ज तो कम फोर्स लगेगा। अब जब पहले ज्यादा फोर्स लग रहा था तो ऐसे था, कम फोर्स में क्या होगा, थोड़ा पास आ जाएगा और पास आ जाएगा, है ना, और पास आ जाएगा। अपन मान लेते हैं किसी पॉइंट पे डिस्टेंस हो गया x, किसी पॉइंट पे डिस्टेंस हो गया x, कम होते होते, पहले d से शुरू हुआ था, d से, अभी कम होते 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 x हो गया। तो बोलता है एज अ रिजल्ट, अच्छा कांस्टेंट रेट पे लीक कर रहा है, इसको देखेंगे क्या है इसका मतलब। As a result sphere approach each other, है ना, what is the correct relation between charge and separation x। तो जब घटते घटते, देखो पहले सेपरेशन, ये अच्छा क्वेश्चन है बेटा, जनरली NEET में ऐसा क्वेश्चन नहीं आता है, इतना एनालिटिकल नहीं आता है, बट आप अगर अभी प्रिपरेशन शुरू कर रहे हो, आपको ज्यादा आइडिया नहीं है प्रीवियस ईयर्स का, तो मैं आपको बता दूं जहां जहां आप 2016 पाएंगे बेटा, आपको अच्छा क्वेश्चन देखने को मिलेगा, है ना। आप 2016 का पीवाईक्यू उठा के देख लो, आपके हो सकता है थोड़े से होश उड़ जाए, क्योंकि पेपर एनालिटिकल आया था, है ना, लेवल से ऊपर आया था 2016 में। तो ये भी उसी में से एक क्वेश्चन है जो बहुत सारे बच्चे नहीं कर पाए थे। तो डरो मत, सीखो सीखो, बहुत हाई फाई चीज नहीं है, सीखो क्या है सीखो। तो देखो मैं एक बार जल्दी से क्वेश्चन रिपीट कर देता हूं। शुरू में चार्ज क्यू था, डिस्टेंस डी था दोनों के बीच में, चार्ज लीक होना शुरू हो गया, ये और पास आने लगे और पास आने लगे, क्योंकि चार्ज कम हुआ तो इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन कम हुआ, तो पास आने लगे, पास आने लगे। आपसे पूछ रहा है किसी पॉइंट पे अगर सेपरेशन x है और उस पॉइंट पे अगर चार्ज स्मॉल q है तो what is the relation between q and x। भाई साहब गूगली, कई बच्चों को समझ ही नहीं आ रहा करना क्या है। देखो मैं दो स्टेप में सॉल्व करता हूं, है ना, दो स्टेप में। पेंडुलम देखते ही मैं समझ गया कि यार tan थीटा बराबर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स अपॉन mg होगा।
विदाउट डेरिवेशन, डेरिवेशन वेरिवेशन छोड़ो, ये जो मैंने कराया वो छोड़ दो अब आप, है ना, ये समझाने के लिए था ये सारा कुछ। अब तो आप डायरेक्टली याद रखो कि टेन थीटा बराबर electrostatic force अपॉन एमजी होता है। ठीक सर, याद रख लिया सर। अब क्या करेंगे सर, अब देखो बेटा, हम बोलेंगे अच्छा जब इनके बीच का सेपरेशन जो है वो x है, है ना, इनके बीच का सेपरेशन x है, तो चार्ज इन पे q और q है, स्मॉल q और स्मॉल q, और मान लेते हैं तब का एंगल जो है वो थीटा है, तो tan थीटा में और क्या लिख सकता हूं मैं, मैं लिख सकता हूं भाई tan थीटा बराबर F electrostatics K Q square, सही है ना, डिवाइडेड बाय डिस्टेंस का स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर और एम जी तो है ही यहां पे। कंफर्टेबल, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। एफ ई को ऐसा लिख सकते हैं क्या बेटा? बिल्कुल लिख सकते हैं सर। अच्छा, अब मैंने बोला यार अब तो थीटा को कैसे हटाऊं मैं, tan थीटा निकाल सकता हूं क्या? tan थीटा अगर आपको निकालना है बेटा, है ना, देखो एक ट्राइंगल दिखाता हूं मैं आपको, ये वाला लेंथ एल है बेटा, ये देखो ये ट्राइंगल देखो येलो कलर से बना दिया मैंने, है ना, ये, ये और ये, ठीक है ना। तो tan थीटा क्या होता है सर? परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो बेटा देख ये तेरा परपेंडिकुलर है, ये परपेंडिकुलर है, है ना, थीटा के सामने वाला जो होता है परपेंडिकुलर होता है, तो ये परपेंडिकुलर टू हो गया बेटा एक्स बाई टू, समझ रहे हो भाई, यहां से लेके यहां तक एक्स है, तो ये हो गया तुम्हारा एक्स बाई टू, लेकिन बेस तो मेरे को पता ही नहीं है, अरे यार फंस गए। अब पहले या तो तुम पाइथागोरस लगा के बेस निकालो फिर करो, लेकिन आपको एक चीज बोली गई है क्वेश्चन में कि थीटा स्मॉल है। कैसे सर? क्योंकि डी बहुत छोटा है, समझाया था ना, सेपरेशन बहुत कम है, लेंथ बहुत ज्यादा है, तो डी छोटा हो गया तो भाई एंगल छोटा है। छोटे एंगल पे ध्यान से सुनिएगा, अर्ज किया है, छोटे एंगल पे tan थीटा भी थीटा होता है, अरे हाँ, और साइन थीटा भी थीटा होता है, अरे बिल्कुल। तो जब दोनों थीटा थीटा होते हैं तो मैं साइन थीटा को tan थीटा के बराबर भी तो मान सकता हूं। हाँ सर, बट फायदा क्या होगा सर आपका? अभी देखो फायदा दिखाते हैं आपको, है ना, आइए। अब मैंने बोला ठीक है यार, tan थीटा निकालना थोड़ा टिपिकल लग रहा है यहाँ पे, क्योंकि पहले ये वाला लेंथ निकालना पड़ेगा, बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा हो जाएगा, है ना बेटा, पाइथागोरस वगैरह लगा के। तो मैंने बोला यार tan थीटा को ना साइन थीटा लिख के देखते हैं, तो ये आ जाएगा आपका वही, इधर तो सेम ही रहेगा, K Q square by X square M G. अच्छा, tan को साइन लिख के क्या फायदा हुआ? अगर मैं इस ट्रायंगल में, येलो वाला जो ट्रायंगल है उसमें साइन थीटा निकालूं तो साइन थीटा क्या होता है बेटा?
परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, यही होता है ना, P by H, P by H। Perpendicular ससुरा है अपने पास x by two, हाइपोटेनियस है क्या? अरे वो भी है L, हो गया। ये निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ी मेरे को, टाइम बच गया। तो छोटे एंगल पे ये फायदा है, अगर tan थीटा निकालने में तकलीफ हो रही है थोड़ी सी भी, तो आप उसको साइन में बदल दो, क्योंकि छोटा एंगल है, समझ गए। तो साइन थीटा लिख लो, तो परपेंडिकुलर है कितना, x बाई टू, और डिवाइडेड बाई हाइपोटेनस कितना है L, तो x by two L, x by two L है ना, x बाई टू आपका परपेंडिकुलर और L आपका हाइपोटेनियस। तो अब यहां पे आप साइन थीटा की जगह वो लिख दीजिए बेटा, तो ये आ जाएगा x बाई टू एल बराबर K Q square upon X square M G. ओहो, अब मेरे को बताना है कि चार्ज और x में क्या रिलेशन है। देखिए वही तो पूछा है, चार्ज और x प्रोपोर्शनल किसके है। तो जो भी चीजें आपका कांस्टेंट है ना, उससे कोई लेना देना आपको नहीं है। आप चाहो तो एक बार इसको और एक स्टेप और लिख लो, चलो यहां पे मैं लिख के दिखा देता हूं। देखो एक्स स्क्वायर इधर जाएगा तो क्या बनेगा, एक्स क्यूब, एक्स क्यूब और एम जी हो गया है ना, एम जी हो गया बराबर। ये टू एल आपका इधर जाएगा तो क्या बनेगा, के इंटू टू एल है ना, K into two L into Q square. अब बेटा ये देखोगे तो कांस्टेंट है एम जी है ना, वेट, और देखोगे तो के इंटू टू एल भी कांस्टेंट है बेटा, सब कांस्टेंट है, लेंथ कांस्टेंट है, के कांस्टेंट है। तो अपना रिलेशन इसके और इसके बीच का क्या बचा भाई? सर रिलेशन बचा Q square proportional to X का क्यूब, खत्म। अब देख लो भाई कौन सा सही है। तो Q प्रोपोर्शनल टू बोल रहा है, तो एक काम करो है ना, Q square proportional to X का क्यूब आया ना, अब एक काम करो, इसको ऐसा लिख सकता हूं क्या, Q प्रोपोर्शनल टू x की पावर थ्री बाई टू आया क्या, ये चमका क्या आपको? अरे बेटा कुछ नहीं करना है यार, इस टू को हटाना है यहां से, क्योंकि मेरे को Q के पावर में वन रखना है, according to the question Q की पावर में वन रखना है, तो इस टू को हटाना पड़ेगा। कैसे हटाओगे भैया, कैसे हटाओगे भैया? देखो Q की पावर टू, x की पावर थ्री, तो इसका जो सबसे बेसिक तरीका है वो ये है कि आप यहां पे भी पावर में वन बाई टू ले लीजिए, यहां पे भी पावर में वन बाई टू ले लीजिए, दोनों तरफ सेम पावर ले सकते हैं ना बेटा। हाँ सर, तो देखो जब पावर में वन बाई टू लोगे तो ये टू और ये टू तो कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा खाली यहां पे वन, डन सर। और यहां क्या बचेगा, three divided by two, three by two. Hence your answer is Q proportional to X की पावर में थ्री बाई टू। तो ऑप्शन है बेटा ए, है ना, आपका जो ऑप्शन है बेटा वो है A, Q proportional to X की पावर में थ्री बाई टू।
कैसा लगा भाई, अच्छा लगा? कमेंट वमेंट में बताओ भाई फटाफट, क्या क्या कर रहे हो भाई, जोश वोश दिखाओ भाई, दिल विल बनाओ भाई, अच्छा क्वेश्चन करा रहे हैं। ये मत सोचिए कि यूट्यूब का फ्री कोर्स है तो ऐसे कुछ भी पढ़ा के छोड़ देंगे। जो भी क्वेश्चन पीवाईक्यू में आया है, अच्छा क्वेश्चन है, वो यहां डिस्कस होगा, इस कोर्स से भी सिलेक्शन होगा। ऐसा मत सोचना कि ये फ्री में है तो ये बस ऐसे ही है, ऐसा नहीं है बेटा। हम पूरी सिंसियरिटी से करते हैं कोई भी काम, सिर्फ करने के लिए नहीं करते, है ना, इसलिए आपको तगड़े क्वेश्चंस करवा रहे हैं। अब आप अगर देखोगे पीवाईक्यू पलट के, तो उन्होंने ना इसी क्वेश्चन में v और x के बीच का रिलेशन भी पूछा है, वेलोसिटी और x के बीच का। सर वो कैसे होगा सर? देखो बेटा, सबसे पहले तो यहां तक आपको समझ में आ गया ना कि भाई q प्रोपोर्शनल टू x की पावर में थ्री बाई टू है। चलो इसको साइड में रखते हैं। अब देखना, एक ये इक्वेशन लिखा था आपने q square proportional to x cube. अब थोड़ा सा आपको और दिमाग लगाना है। वो बोल रहा है मेरे को वेलोसिटी के साथ x का रिलेशन बताओ, वेलोसिटी के साथ x का रिलेशन बताओ कि भाई कितनी स्पीड से वो पेंडुलम अंदर की तरफ आएगा। हमने बोला सर स्पीड कैसे निकाले सर, या वेलोसिटी कैसे निकाले सर? तो बेटा आपने काइनेमेटिक्स में सीखा होगा स्पीड बराबर क्या होता है, dx by dt। यानी कि अगर डिस्प्लेसमेंट को, सुनिएगा, डिस्प्लेसमेंट को डिफरेंशिएट कर दिया जाए तो वेलोसिटी आ जाती है बेटे। तो इस क्वेश्चन में अब दोनों तरफ अगर आप डिफरेंशिएट करोगे तो v और x का रिलेशन भी आ जाएगा। ये एक्सटेंशन है क्वेश्चन का। इस क्वेश्चन का आंसर तो आ चुका है अपना यहीं तक, मैं इसी में एक पॉइंट और ऐड कर रहा हूं, है ना। अच्छा, तो अगर v और x का चाहिए तो दोनों तरफ डिफरेंशिएट। अच्छा, q स्क्वायर को डिफरेंशिएट करो टाइम के रिस्पेक्ट में, तो देखो पावर में टू है, आपको पढ़ा होगा ना आपने कि t की पावर टू का डिफरेंशिएशन होता है टू टी की power two minus one, n x की पावर n माइनस वन डिफरेंशिएशन का फॉर्मूला होता है बेटा, है ना। नहीं पढ़ा है तो एक जून से आ जाओ NEET टॉपर्स पे, बेसिक मैथमेटिक्स करवा रहा हूं, सब समझ में आएगा। तो इसका डिफरेंशिएशन होगा बेटा टू क्यू, है ना, और क्योंकि एक अलग वेरिएबल के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, टाइम के रिस्पेक्ट में, इसलिए आप dq by dt भी लिखेंगे। अगर इसी को मैं q के रिस्पेक्ट में कर रहा होता ना, q के रिस्पेक्ट में, तो यहां पे ये नहीं लिखता, क्योंकि एक्चुअली उस केस में यहां पे आता dq by dq, तो वो तो कैंसिल होके वन ही बन जाना था, तो कुछ नहीं लिखते अपन, है ना। लेकिन क्योंकि हम q को किसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हैं, टाइम के रिस्पेक्ट में, हेंस यहां पे ऐसे लिखना पड़ेगा, ठीक। सिमिलरली ये बराबर किसके हो जाएगा, देखो three x square n x की पावर एन माइनस वन, ये पावर एक कम हो जाता है ना, यहां पे कम होके वन बन गया, यहां पे टू बन गया। अच्छा जी, थ्री एक्स स्क्वायर और फिर dx by D T, जैसे यहां पे किया ना dq by d t, dx by d t.
अगर इस डिफरेंशिएशन में इतना सा भी डाउट आया है या प्रॉब्लम आ रही है, मैंने तो दो बार रिपीट कर दिया, फिर भी अगर प्रॉब्लम आ रही है तो इसका मतलब डिफरेंशिएशन वीक है। एक जून से आओ, डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन, ट्रिग्नोमेट्री, जहां जहां दिक्कतें आती हैं सारी खत्म कर दूंगा। चार से पांच क्लास आराम से लूंगा, ढंग से पढ़ाऊंगा, कभी दिक्कत नहीं आएगी, पूरे साल कहीं दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। अच्छा, एनीवेज अब इसको सॉल्व करते हैं क्योंकि हमें v और x का रिलेशन चाहिए। अब बेटा देख, ये तो हो गया थ्री एक्स स्क्वायर, ये dx by dt क्या होता है? सर लिखा तो है वेलोसिटी होती है। अरे वेलोसिटी आ गई, वेलोसिटी आ गई, वाह जश्न का माहौल है, वेलोसिटी आ गई। यहां पे क्या क्या बचा है, टू क्यू, ये क्या है sir? dq by dt क्या होगा सर? कितना चार्ज फ्लो हो रहा है पर यूनिट टाइम, मतलब कि वो रेट है कि किस रेट पे चार्ज फ्लो हो रहा है। तो एक वर्ड यूज किया क्वेश्चन में कि चार्ज जो है वो कांस्टेंट रेट पे निकल रहा है, कांस्टेंट रेट पे। इसका मतलब बेटा इसकी कुछ ना कुछ कांस्टेंट वैल्यू है, है ना। Rate of flow of charge is constant, इसको करंट भी बोल सकते हैं आप। तो कांस्टेंट रेट पे मतलब कांस्टेंट करंट फ्लो हो रहा होगा, तो ये कांस्टेंट है, कुछ कांस्टेंट बोल लो इसको। अब मेरे को तो बस बेटा प्रोपोर्शनल देखना है ना, प्रोपोर्शनल देखना है। एक चीज और, मेरे को तो v और x में रिलेशन चाहिए, तो चार्ज का क्या काम है, चार्ज को हटाते हैं। कैसे हटेगा सर चार्ज? देख बेटा चार्ज है प्रोपोर्शनल टू x की पावर थ्री बाई टू, तो तुम चार्ज के जगह पे लिख दो x की पावर थ्री बाई टू। ये कांस्टेंट वांस्टेंट सब भूल जाओ, लगा दो प्रोपोर्शनल का साइन, कांस्टेंट को भूल जाओ, यहां बचेगा x square into v, x square into v. Constant भूल जाओ क्योंकि मैं प्रोपोर्शनल साइन यूज कर रहा हूं, कांस्टेंट को हटा दो सारे। टू कांस्टेंट है, ये सी एक कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है, है ना, ये थ्री एक कांस्टेंट है, और बाकी सब बचा ये। अब लास्ट स्टेप बेटा, है ना, जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो ये मुझे क्या मिलेगा, देखो x की power three by two upon x की power two proportional to v, hence v will be proportional to x की पावर, देखो थ्री बाई टू और ये टू ऊपर आएगा तो माइनस टू बनेगा, तो इसको ऐसा लिखेंगे क्या, three by two minus two, three by two minus two करो माइनस वन बाई टू आएगा, तो आंसर है बेटा v प्रोपोर्शनल टू x की पावर में minus one by two. Same question को मैंने एक्सटेंड किया कि भाई अगर मेरे को v और x का रिलेशन चाहिए तो कैसे निकालूंगा। मैं आपको सच बताऊं तो यहां तक जो हमने किया था उसमें फिर भी physics थी कि यार ये पता होना चाहिए tan थीटा बराबर F E by M G होता है, है ना, फिर tan थीटा को साइन थीटा लिखो, थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री लगाओ, आंसर आ गया।
यहां तक ठीक था, यहां तक ठीक था, ये जो अपना आंसर आया यहां तक सब ठीक था, q proportional to x power three by two. लेकिन उसके बाद जब आप v और x का रिलेशन चाहते हैं तो ये physics नहीं है, ये पूरा मैथ्स है, ये पूरा मैथ्स है। Maths is the language of physics बेटा। तो अगर इसमें दिक्कत आ रही है तो इसका मतलब मैथ्स में दिक्कत है, और दिक्कत कैसे ठीक होगी तो आइए NEET टॉपर्स चैनल पे आइए, Vedantu NEET टॉपर्स, और करते हैं आपका बेसिक मैथमेटिक्स एकदम क्लियर। ठीक है, आज लॉन्च है बेटा सात बजे, वहां पे आना, आपको पता चलेगा कैसे कैसे क्या क्या होने वाला है। ठीक है, चलिए बेटा, तो ये क्वेश्चन अपना डन, pendulum क्वेश्चंस डन। ठीक है।